नमस्कार दोस्तों, इस बार राजस्थान की कई सीटों पर बड़ा दिलचस्प मुकाबला होने वाला है। बाड़मेर में Ravindra Singh Bhati ने सियासी गर्मी तो बढ़ा ही दी है, लेकिन नागौर सीट पर भी काफ़ी रोचक मुकाबला होने वाला है। इस लोकसभा चुनाव में राजस्थान की हॉट सीट नागौर में सियासी पारा उबाल पर है। इस समय भाजपा प्रत्याशी jyoti mirdha और आरएलपी प्रत्याशी hanuman beniwal एक दूसरे पर सियासी हमले करने में लगे हुए, एक दूसरे पर वार पलटवार कर रहे हैं। इसी बीच jyoti mirdha ने hanuman beniwal को खुला चैलेंज दे डाला है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। क्या चैलेंज दिया है, क्या है वीडियो, सब आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें दोस्तों। bjp प्रत्याशी jyoti mirdha की hanuman beniwal को अनूठी चुनौती देने का ये वीडियो सोशल मीडिया पर जो वायरल हो रहा है, गगवाना गांव में एक आयोजित जनसभा का है, जिसमें jyoti mirdha hanuman beniwal को ये चैलेंज देती हुई दिख रही हैं कि अगर संसद में उनकी उपस्थिति यानी jyoti mirdha की उपस्थिति कम हुई तो वो अपना सिर मुड़वाने के लिए तैयार हैं, लेकिन अगर hanuman beniwal उनसे कम संसद में आए, उनकी उपस्थिति संसद में कम हुई तो hanuman beniwal को अपनी दाढ़ी और मूछ मुड़वानी होगी। jyoti mirdha की यह अनूठी चुनौती सोशल मीडिया का पर इसका वीडियो खूब वायरल हो रहा है। यही नहीं दोस्तों, jyoti mirdha इसके बाद भी hanuman beniwal पर कई वार किए और अपनी डिग्री वाले मामले में hanuman beniwal को झूठा करार दिया। jyoti mirdha ने कहा कि मैंने एसएमएस मेडिकल कॉलेज से डिग्री की, जिसका सर्टिफिकेट है। अनपढ़ जाहिल नेतागिरी की जो परंपरा है वो बेनीवाल ने शुरू की है, उसका किसी ना किसी को तो जवाब देना ही है। यह जवाब उन्हें लोकसभा चुनाव के में नागौर की जनता देगी। बता दें कि आरएलपी के सुप्रीमो और खींवसर से विधायक hanuman beniwal कई मौकों पर अपने भाषण के दौरान jyoti mirdha की उप-, कम उपस्थिति और फर्जी डिग्री के आरोप लगा चुके हैं। हाल ही में बेनीवाल ने 2019 से 2014 तक के चुनाव में जब jyoti mirdha nagaur की सांसद थी तब तो लोकसभा चुनाव में जाती ही नहीं थी, ये hanuman beniwal ने कहा था। उनकी लोकसभा में उपस्थिति 20 या 25% थी। इसके अलावा बेनीवाल ने jyoti mirdha की डिग्री को लेकर भी फर्जी बताया था कि इनकी डिग्री फर्जी है, जिस पर अब jyoti mirdha खुलकर hanuman beniwal पर पलटवार कर रही हैं और हर प्रचार के दौरान उनको करारा जवाब दे रही हैं। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि नागौर सीट पर इस बार hanuman beniwal, जो कि कांग्रेस के साथ गठबंधन में चुनाव लड़ रहे हैं, वो चुनाव जीतेंगे या फिर jyoti mirdha, जो कि bjp प्रत्याशी हैं, पिछले चुनाव में वो कांग्रेस की तरफ से इसी सीट से चुनाव लड़ी थी लेकिन वो हार गई थी, तब hanuman beniwal bjp के गठबंधन के साथ थे और चुनाव जीते थे, लेकिन इस बार पासा पूरी तरह पलट चुका है। jyoti mirdha bjp में आ गई हैं, hanuman beniwal कांग्रेस के साथ हैं और दोनों फिर आमने सामने हैं। चुनाव कौन जीतेगा, आपकी क्या राय है, आप कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। धन्यवाद।